पहले देखा गया था कि अनुराग और प्रेड़ना रोनेट से खुद को बचाने की कोशिश करते हैं अंत में बजाज उन तक पहुचता है जहां प्रेड़ना अनुराग को बजाज के प्रकोप से बचाती है इस प्रकार बजाज ने रोनेट को रंगे हाथ पकड़ा और अनुराग और प्रेड़ना के सामने उसे उजागर किया पोस्ट रोनेट अध्याय बंध हो जाता है अनुराग और प्रेड़ना का टकराव होता है हाला कि इस बार बजाज ने दुआ की है क्योंकि वेह प्रेडना पती है अनुराग प्रेडना को वापस अपने साथ ले जाने का वादा करता है जबकि बजाज प्रेडना को हाथ पकड़ कर उसे दूर ले जाता है यह देखना वास्तव में दिल्चस्प होगा कि प्रेड़ना के आगे क्या होता है क्यूंकि वे हो और अनुराग अब कभी एक जोच नहीं हो सकते सोईया आयोध्या में ग्लामरस और अमीर महिला तन्वी का किरदार निभाएंगी तन्वी बजाज बुआ के बहुत करीब हैं कि वे श्री बजाज की सबसे अच्छी दोस्त भी हैं जबकि तन्वी हमेशा मिस्टर बजाज से शादी करना चाहती थी और उसकी पतनी बन गई बजाज और प्रेड़ना शादी की सच्चाई उसके लिए एक बहुत बड़ा सदमा बन कराएगी तन्वी प्रेड़ना के लिए एक नई चुनोती बन जाएगी क्योंकि तन्वी प्रेड़ना और बजाज के वेवाहिक संबंधों को स्विकार नहीं करेगी जहां तन्वी पहली बार प्रेड़ना पर श्रीबजाज का वहरोसा तोढ़ने का लक्षे रखेगी देखते हैं कि प्रेड़ना कैसे इस नई चुनोती से लड़ेगी रूनित ने जेरीच में प्रेड़ना को अपहरन करने और बजाज अनुराग प्रेड़ना पर बद्ला लेने की कोशिश करने के बाद मिस्टर बजाज ने प्रेड़ना के साथ भारत वापस आने का फैसला किया मिस्टर बजाज और प्रेड़ना के वैवाहिक जीवन की शुरुआत के साथ बजाज अपनी बेटी सनेहा को प्रेड़ना से मिलवाएगा जहां प्रेड़ना और सनेहा कई बार एक दूसरे से मिल चुके हैं स्नेहा प्रेरना के उद्दास जीवन में नई उमीद लेकर आएगी। अंत में प्रेरना को भी पता चल जाएगा कि श्री बजाज स्नेहा की खातिर अपने बच्चे को अपना नाम दे रही है। देखते हैं कि श्री बजाज से शादी करने का कारण जानने के बाद प्रेरना क क्या करेगी?